नमस्कार, स्वागत है आपका आवाज अड्डा स्पेशल में। और स्पेशल इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि अब बजट की शुरुआत हो चुकी है, उसकी बातचीत शुरू हो चुकी है, कंसल्टेशन शुरू हो चुके हैं। तो हमको, आपको, सबको ये जानने में बड़ी दिलचस्पी होती है कि इस बार बजट में क्या हो सकता है, क्या हमें Tax छूट में कुछ मिलेगी राहत, क्या महंगाई कम करने की कुछ ऐसे उपाय सरकार करेगी, क्या नए projects आ सकते हैं। तो देश को, बाजार को, इकोनॉमिस्ट को, हम सबको ये जानने की दिलचस्पी रहती है कि इस चैलेंजिंग टाइम में इस बार बजट में क्या हो सकता है, आ, हमारे लिए क्या हो सकता है, Industry के लिए क्या हो सकता है। तो इसी को आज हम समझने की कोशिश करें क्योंकि कुछ बड़े Industry चैम्बर्स ऑलरेडी कंसल्टेशन कर रहे हैं एफ एम के साथ और कुछ कुछ चीज़ें उससे हमको निकल के आनी पता भी चल रही हैं। तो हम इसी को आज जानने समझने की कोशिश करेंगे कि एक्सपर्ट के नज़रिए से हम समझेंगे कि बजट में क्या हो सकता है और क्या सरकार को इस वक्त करना चाहिए जो वक्त की जरूरत भी है। hiranandani सर, आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है बजट से, या आप क्या सुझाव देना चाहते हैं, क्योंकि आप ऐसी Industry से बिलोंग करते हैं जो न सिर्फ employment क्रिएट करती है, वो बहुत एक मिरर करती है growth को।
आ, बात एक ही है कि जहां labour intensive सब्जेक्ट्स हैं वहां जोर देने की आवश्यकता है। तो मेरे अंदाज से इंफ्रास्ट्रक्चर और हाउसिंग के ऊपर ज्यादा ध्यान देना है। fiscal डेफिसिट तो बढ़ाना ही है क्योंकि हमें एक अपॉर्चुनिटी मिलनी है, but it should be on creating of infrastructure, creating of houses, creating of ports, वैसे type of infra capital expenditure करना चाहिए जहां हमारे देश की पूंजी बढ़ जाए, कैपेसिटी टू deliver बढ़ जाए। और जैसे रोड्स है, रेलवेज है, पोर्ट्स है और हाउसिंग जो है वो हमें करना जरूरी है। जैसे हाउसिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर पर आप देखें, जितना भी आप खर्चा करते हैं तो दो सौ साठ industries को फायदा होते हैं। Multiplier effect for home, steel, cement, paints, plumbing, electrical, wiring, ये सब होता है। And over and above that इसमें है, आप चीन की जो रफ्तार से बढ़ोतरी हुई है लास्ट बीस साल के अंदर, जिस साल में उनकी हाउसिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जोर दिए थे जब उस समय, और रेलवेज और बुलेट ट्रेन्स पर दिए थे उस समय उनका जो growth था वो दस परसेंट से भी ज्यादा था। तो हमें भी जो सपोज टेन परसेंट से ज्यादा हमें GDP growth करना है और अल्टीमेटली जो five trillion dollar economy, seven trillion dollar economy की बात कर रहे हैं, तो it is only possible if we are able to focus on those items जहां मल्टीप्लायर इफेक्ट ज्यादा है। Another important point is how to create More affordability for buying houses. आज देखिए हमारे मुंबई जैसे शहर में लगभग पचास प्रतिशत लोग झोपड़पट्टी में रहते हैं, उसके आधा जो है वो घर खरीदने की कैपेसिटी है उनको है, लेकिन हम, हमारे पास वो घर है ही नहीं, हम बनाए नहीं रहे क्योंकि वो जमीन के भाव के देखें और डेवलपमेंट देखें तो उसको वो अफोर्डेबिलिटी नहीं है। तो उसको हम कैसे करें? जैसे हमने P M A Y scheme में एक करोड़ के घर किए लिए लास्ट छह साल के अंदर, मैं अंदाज मेरा एक अंदाज है कि आपको ये फैसिलिटी और देनी चाहिए होम लोन्स के ऊपर, जहां हम फैसिलिटी ज्यादा दें। जैसे फॉर एग्जांपल अब तक आपको Tax बेनिफिट थे कि up to two lakhs of rupees जो ब्याज है उनको Tax रिलीफ मिल रहा था, डिडक्शन है, वो मेरे अंदाज से आपको पांच लाख करने की जरूरत है। और एक बातें हैं कि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट एफ डी आई आ रही है इन हिंदुस्तान में, एक तो टाउनशिप्स में आ रही है या ज्यादा कमर्शियल में आ रही है, क्योंकि वहां ब्याज और रिटर्न अच्छा फायदेमंद हो रहा है। मेरे अंदाज से हमें एक रेंटल हाउसिंग स्कीम की और बढ़ोतरी देनी चाहिए। हमने सुझाव भी दिया है वित्त मंत्री को और केंद्र सरकार को कि रेंटल हाउसिंग में कुछ और बेनिफिट।
जी, तो रेंटल हाउसिंग एक है भी, थोड़ा नेटवर्क दोबारा आएंगे hiranandani सर पर तो पूछेंगे इनसे कि क्या एग्जैक्टली स्पेसिफिक्स में क्या ब्याज दरें हैं या और ज्यादा Tax बेनिफिट। हाँ hiranandani सर, प्लीज कंटिन्यू करें आप सर।
हाँ, इंडिविजुअल जो Tax रेट्स है वो आज की तारीख में पैंतालीस परसेंट है, बयालीस परसेंट है। And this is something where people are trying to avoid keeping it in the name of individuals. और मेरे अंदाज से इसको चेंज करने की बहुत ही आवश्यकता है। I have seen even people like lawyers wanting to defer their income to next year because it is uh, taxes at forty-two percent. तो मेरे अंदाज से हमने पच्चीस परसेंट किया है for the corporates. Individual should also be taxed at at least twenty-five percent, नहीं तो at least ये forty-two का thirty-five कर दें तो at least this part of uh, negativism which is a differential between corporate rate and individual rate, कहाँ पच्चीस परसेंट कहाँ पैंतालीस percent. I think there is something which needs to be corrected in this area. So एक opportunity ये budget में है कि जहां हम multiplier effect, we can increase our G D P growth from seven to ten percent plus in twenty twenty-three twenty-four, plus we can take care of the employment. Of course एक problem बहुत बड़ा आ रहा है जो मैं महसूस कर रहा हूं कि जहां हम labour intensive करना चाहते हैं ना, वहां स्किलिंग नहीं है। तो मेरे अंदाज से जैसे हम दस साल पंद्रह साल पहले हम स्किल वर्कर्स चाहते थे कि भाई सौ हमें पेंटर चाहिए या कारपेंटर चाहिए, सुथार चाहिए, प्लम्बर चाहिए, तो हमें पांच सौ मिलते थे। आज की तारीख में मुझे सौ स्किल वर्कर चाहिए, प्लम्बर चाहिए, कारपेंटर चाहिए, सुथार चाहिए, तो पच्चीस नहीं मिलते हैं। तो इतने हम एक तरफ कहते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट है, दूसरी तरफ हमारे पास स्किल वर्कर्स नहीं है, इसलिए हम मैकेनाइजेशन करते जा रहे हैं ज्यादा से ज्यादा। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है जहां प्राइवेट कंपनीज कुछ स्किलिंग करते हैं और ये स्किलिंग के ऊपर खर्चा करते हैं, तो मेरे अंदाज से जो केंद्र सरकार की स्कीम्स है उसको छोड़ के individual construction company, development company, manufacturing companies को एक इंसेंटिव दे दें।
जी hiranandani सर, मुझे लगता है कि जो स्किल इंडिया प्रोग्राम जैसे बहुत सारे चले, मुझे उसका एग्जैक्ट नहीं पता कि उसको कितना ज़्यादा Industry ने अंगीकार किया, कितना ज़्यादा उसका फायदा हुआ, लेकिन पॉलिसी लेवल पे शायद इस चेंज की जरूरत होगी। अभी हम जब आगे इस पर चर्चा करेंगे तो बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट निकल के आ रहा है कि
वो नहीं, वो सेंट्रलाइज नहीं करे, डिसेंट्रलाइज कर दें। वो ट्रेनिंग के सेंट्रलाइज है, हाँ, डिसेंट्रलाइज कर दें, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को दे दें, Construction कंपनीज को दे दें, स्कूल्स कॉलेजेस को दे दें, ये डिसेंट्रलाइज कर दें कि इंडिविजुअल्स जो हैं, कॉर्पोरेट्स जो हैं, वो भी स्किलिंग कर सकते हैं।
तरीका, हाँ, प्रोसेस कोई भी हो सकता है। जी तो जी hiranandani सर, मैं यही कह रहा हूँ निरंजन सर कि ये एक पॉलिसी लेवल का चेंज हो सकता है जहां पे करना पड़े इनको।
तो मेरे
निरंजन सर, अब इसको थोड़ा सा हम लोग वो करते हैं, एक आपके सामने एक सिनेरियो रखते हैं। हम लोग क्या है, बहुत ही डीप चले जाते हैं और फिर बहुत ज्यादा थ्रेड बेयर उसके पकड़ने की कोशिश। अब थोड़ा सा बिग पिक्चर देखिए आप, सिचुएशन क्या है इस समय दुनिया भर की, रिसेशन के कहीं कहीं की बात दिख रही है कि यूरोप में रिसेशन ऑलरेडी आ चुका है, यू के तो बोल ही चुका है, यू एस में डर है कि अगले साल आएगा और उसका प्रभाव हमारे ऊपर पड़ेगा। एक पिक्चर ये है। दूसरी पिक्चर ये है कि के शेप रिकवरी, ये एक फैक्ट है। अभी हम लोगों ने क्वार्टरली रिजल्ट्स कंपनियों के देखे तो साफ दिख रहा है कि कौन सी कंपनी की स्थिति ठीक है, कहां पे ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है। तो सरकार तो एक बिग पिक्चर के तौर पे, वो लोग, उनके सोचने का नजरिया भी अलग होता है कि कहां पे उनको ज्यादा हिट करना है इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू और कहां पे उनको मदद देनी है। तो चूंकि डायरेक्ट तो वो बेनिफिट देने से रहे, इतने सालों से बातचीत हो रही तो डायरेक्ट बेनिफिट तो नहीं देंगे, तो वो क्या तरीका हो सकता है जिससे वो एड्रेस करें इस इशू को, क्योंकि ये ये बहुत ही मुश्किल वक्त है हमारे ख्याल में बजट पेश करने के लिए।
आ, मेरे अंदाज से तीन बातें हैं। पॉइंट नंबर वन जो आप बता रहे हैं कि employment मस्ट बी इंक्रीज, उसमें कोई दो मत नहीं है, कोई भी हिसाब से करना है। उसमें दो तीन सुझाव मेरे हैं। जैसे हमने कहा कि आप employment ओरिएंटेड industries जो हैं उसको आइडेंटिफाई किया जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर होगी या Construction है, Real Estate है, या कोई भी ऐसे industries, टेक्सटाइल्स हैं जहां वो फायदापन होता है कि उनकी जो ओवरऑल employment पोटेंशियल लास्ट पांच साल में है उससे आप बीस परसेंट बढ़ाते हो तो उसके हम आपको वन परसेंट Tax रिलीफ देंगे। तो उसमें क्या हो जाएगा कि there will be an incentive not to mechanize but to actually continue to use labour. So incentive for giving a tax relief only for increasing employment, that is number one.
Number two, skilling has to be decentralise. आप जो सेंट्रलाइज कर रहे हैं, ट्रेनर्स रख रहे हैं, वो गलत है। आप training should be corporate level, charitable trust level, schools level, colleges level, और सिर्फ आप एग्जामिनेशन करिए, that will be centralized, like universities, skill development authority can be done. आज के तारीख में skilling is done by trainers who are approved by the government. ये चेंज करने की आवश्यकता है। थर्ड पॉइंट, जो आज की तारीख में देखा जाए तो जैसे एन सी आर रीजन में लगभग पचास projects हैं, लगभग एक lakh flats, at least seventy five thousand flats आज के तारीख में फंसे हुए हैं। हमने स्वामी फंड का इंट्रोड्यूस किया था, दस हजार करोड़ डाला है और वो इनएडिक्वेट है, वो लास्ट माइल funding है, उसमें कोई नुकसान नहीं है, सरकार की जीरो कंट्रीब्यूशन है। तो वो फंड्स आज के तारीख में एक लाख दस हजार करोड़ के एक एक फंड हो, कोटक कर सकती है, एच डी एफ सी कर सकती है, आई सी आई सी आई, और दो तीन से मेरी बात हुई है तो वो करने को तैयार है। तो सरकार का कोई उसमें बना खर्चा नहीं है, उल्टा जो projects कंप्लीट हो जाएंगे वहां जी एस टी, स्टैम्प ड्यूटी वगैरह होंगे और जो बैंक्स के पैसे अटके हुए हैं वो हो जाएगा। और चौथी बात यह है कि रेंटल हाउसिंग हम नहीं क्रिएट की है। एक जमाना था कि चैरिटेबल ट्रस्ट मुंबई में काफी घर बनाते थे, चॉल्स वगैरह बनाते थे। चैरिटेबल ट्रस्ट को रेंटल हाउसिंग पचास साल या तीस साल या पच्चीस साल तक रेंटल हाउसिंग बनाते जाएं, उनके जो रिजर्व फंड्स है, मंदिर भी इसमें इन्वेस्टमेंट करके उनका रिटर्न ला सकते हैं, वो फिक्स्ड डिपॉजिट पर रखते हैं, घर बना दे, तो वहां आपको employment भी मिलेगा, GDP बढ़ जाएगी, हम जो झोपड़पट्टी में लोग रहते हैं उनको घर दे देंगे और जो मूवमेंट है वो करते हैं। मेरे अंदाज से ये तीन चार चीज करें और ऑफकोर्स वो बयालीस परसेंट अन्याय Tax, अनजस्ट Tax को चेंज करके अभी करना चाहिए। आ, आ, आप नहीं करेंगे तो लोग चोरी करते हैं।
जी
अरे साहब आप क्या बताते हैं, आप जो लोग चोरी, तो आप इंसेंटिव करते हैं चोरी करने के लिए और Tax, Tax planning चलती है बाहर, ऐसे नहीं
नहीं बिल्कुल <clears throat> sir. निरंजन सर, आप ये सोचिए कि वो जो डेढ़ लाख रुपए एट्टी सी वाला है, मतलब अब मैं क्या बोलूं, वो आपके जो पी एफ कटता है ना उसी में खत्म हो जाता है डेढ़ लाख रुपए।
है।
किसने सोच के ये रखा है कि वो एट्टी सी डेढ़ लाख, उसमें पी एफ भी है, एल आई सी भी है, होम का होम लोन का भी एक हिस्सा है और तमाम साथ चीजें। मतलब एकदम सही कह रहा है आप, उसके पीछे क्या लॉजिक है I don't understand, but हाँ डेफिनेटली सरकार ने कर रखा था, हम लोगों को मानना पड़ता है। लेकिन ये चीजें सोचनी चाहिए लॉजिकली कि डेढ़ लाख रुपए एट्टी सी में कोई मतलब नहीं उसका। और जो आप प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन कर रहे हैं ना सर, मुंबई एयरपोर्ट पंद्रह साल से बन रहा है, ट्रांस हार्बर लिंक तो कई डेकेड से बन रहा है। तो ये मतलब ये बहुत दुखती रगत में आपने हाथ रख दिया उधर, तो फिर एक आध घंटे उसमें और लगेंगे। उम्मीद करते हैं कि चूंकि ये चुनाव दो हज़ार चौबीस से पहले का फुल बजट होगा जिसमें सरकार के हाथ एकदम खुले होंगे, वो कुछ भी कर सकते हैं।
तो कुछ बड़े ऐसे ऐलान होंगे, क्योंकि एक कोरोना काल से निकल के एक मंदी के माहौल में ऐसे बजट को रखना भी एक चैलेंज का टाइम है डेफिनेटली। तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि कुछ ऐसी चीजें होंगी जिससे आम जनता को थोड़ी राहत मिले, क्योंकि बॉटम ऑफ the pyramid में एक्चुअली बहुत प्रॉब्लम है, उसको एड्रेस करने की सख्त जरूरत है। सर बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों को एनरिच करने के लिए कि बजट के संदर्भ में क्या क्या चीजें जाननी समझनी चाहिए और क्या क्या हो सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।